हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। तो आप सभी का हमारे श्रीमद् भागवत क्लास में स्वागत है। जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी, जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी, यशोदानंदन ब्रज जनरंजन, यशोदानंदन ब्रज जनरंजन, जमुना तीरवनचारी, जमुना तीरवनचारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जय प्रभुपद प्रभुपद Prabhupada Srila Prabhupada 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 जय जय प्रभुपाद। जय श्री हरिनाम संकीर्तन की जय। श्रील प्रभुपाद की जय। अनंत कोटि वैष्णव भक्त वृंद की जय। जय निताई गौर प्रेमानंदे हरे हरि बोल। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवतसेवया भगवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। ग्रंथराज Srimad Bhagavatam स्कंध तीसरा अध्याय पहला शीर्षक है विदुर द्वारा पूछे गए प्रश्न, श्लोक क्रमांक चौवालीस। अजस्य जन्मोत्पथ नाशनाय कर्माण्यकर्तुर्ग्रहणाय पुंसां नान्वन्यथा कोर्हति देहयोगं परो गुणानाम् उत कर्मतन्त्रम्। अजस्य जन्मोत्पथनाशनाय कर्माण्यकर्तुर्ग्रहणाय पुंसां नान्वन्यथा कोर्हति देहयोगं परो गुणानाम् उत कर्मतन्त्रम्।
अजस्य जन्मोत्पथनाशनाय कर्माण्यकर्तुर्ग्रहणाय पुंसाम्। नान्वन्यथा कोर्हति देहयोगं परो गुणानामुत कर्मतन्त्रम्। अजस्य जन्मोत्पथनाशनाय कर्मण्यकर्तुर्ग्रहणाय पुंसाम्। नान्वन्यथा कोर्हति देहयोगं परो गुणानामुत कर्मतन्त्रम्। शब्दार्थ इस प्रकार से हैं। अजस्य अजन्मा का जन्म प्राकट्य उत्पथ नाशनाय, दुष्टों का विनाश करने के लिए कर्माणि कार्य अकर्तुः निठल्ले का ग्रहणाय ग्रहण करने के लिए पुंसाम सारे व्यक्तियों का ननु अन्यथा नहीं तो कह कौन अर्हति योग्य हो सकता है। देह योगम शरीर का संपर्क, परह दिव्य गुणानाम तीन गुणों का उत क्या कहा जा सकता है। कर्म तंत्रम कार्य कार्य कारण का नियम। अनुवाद, भगवान का प्राकट्य दुष्टों का संहार करने के लिए होता है। उनके कार्य दिव्य होते हैं और समस्त व्यक्तियों के समझने के लिए ही किए जाते हैं। अन्यथा समस्त भौतिक गुणों से परे रहने वाले भगवान का इस पृथ्वी में आने का क्या प्रयोजन हो सकता है। तात्पर्य श्री श्रीमद अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज श्रील प्रभुपाद जी द्वारा। ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह, ब्रह्म संहिता पांच दशमलव एक। भगवान का स्वरूप नित्य आनंदमय तथा सर्वज्ञ है। अतएव उनका तथाकथित जन्म एक तरह से केवल प्राकट्य होता है। जिस तरह क्षितिज से सूर्य का उत्पन्न होना है, उनका जन्म जीवों जैसे जीवों जैसा प्रकृति के प्रभाव तथा विगत कर्मों के फलों के बंधन के अंतर्गत नहीं होता। उनके कार्य एवं गतिविधियां स्वतंत्र लीलाएं हैं और भौतिक प्रकृति के कर्म फलों के अधीन नहीं है। भगवत गीता चार दशमलव चौदह में कहा गया है, न माम कर्माणि लिम्पन्ति न मे कर्म फले स्पृहा इति माम योऽभिजानाति कर्म कर्मभिर्न स बध्यते।
जीवों के लिए भगवान द्वारा बनाया गया कर्म का नियम स्वयं भगवान पर लागू नहीं होता, न ही वे सामान्य जीवों की तरह कर्मों के द्वारा अपने को सुधारने के लिए इच्छुक रहते हैं। साधारण जीव अपने बद्ध जीवन को सुधारने के लिए कर्म करते हैं, किंतु भगवान पहले से ही समस्त ऐश्वर्य, समस्त बल, समस्त यश, समस्त सौंदर्य, समस्त ज्ञान तथा समस्त त्याग से परिपूर्ण हैं। तो फिर वे सुधार के लिए इच्छा क्यों करें? कोई व्यक्ति किसी भी ऐश्वर्य में उनसे आगे नहीं जा सकता, अतएव सुधार की इच्छा उनके लिए सर्वथा निरर्थक है। मनुष्य को सदैव भगवान तथा सामान्य जीवों के कार्यकलापों में अंतर करना चाहिए, तभी तभी वह भगवान के दिव्य पद के विषय में सही निर्णय पर पहुँच सकता है। जो भगवान की दिव्यता के विषय में किसी निर्णय पर पहुँच जाता है, वह भगवान का भक्त बन सकता है। अगर अपने विगत कर्मों के समस्त फलों से तुरंत मुक्त हो सकता है, क्षमा कीजिए, और अपने विगत कर्मों के समस्त फलों से तुरंत मुक्त हो सकता है। कहा गया है, कर्माणि निर्दहति किंतु च भक्ति भाजाम। भगवान भक्त के विगत कर्मों के फलों को या तो कम कर देते हैं या एकदम निष्प्रभावित कर देते हैं। ब्रह्म संहिता पांच दशमलव चौ पांच दशमलव चौवन। भगवान के कार्यकलाप कलाप सभी जीवों द्वारा अपनाए जाने तथा आस्वाद किए जाने के लिए हैं। उनके कार्यकलाप सामान्य व्यक्ति को भगवान के प्रति आकृष्ट करने के लिए होते हैं। भगवान सदैव भक्तों के हित में कार्य करते हैं, अतएव सामान्य व्यक्ति जो कि सकाम कर्मी होते हैं या मोक्षकामी होते हैं, भगवान के प्रति आकृष्ट हो सकते हैं जब वे भक्तों के रक्षक के रूप में कार्य करते हैं। सकाम कर्मी भक्ति मय सेवा द्वारा अपने लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं और मोक्षकामी भी भगवत भक्ति द्वारा अपने जीवन लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। भक्तगण न तो अपने कर्म का फल चाहते हैं, न ही वे किसी प्रकार का मोक्ष चाहते हैं। वे तो भगवान के यशस्वी अति मानवीय कार्यों का यथा उनके द्वारा गोवर्धन पर्वत के उठाए जाने तथा बाल्यावस्था में ही पूतना राक्षसी का वध किए जाने का आस्वादन करते हैं। उनके सभी, उनके कार्य सभी प्रकार के लोगों, कर्मियों, ज्ञानियों तथा भक्तों को आकृष्ट करने के लिए संपन्न किए जाते हैं। क्योंकि वे कर्म के समस्त नियमों से परे हैं, अतएव उनके लिए माया के रूप को स्वीकार करने की संभावना नहीं रहती। जिस प्रकार अपने कर्मों के फलों से बद्ध सामान्य जीव बाध्य हो जाते हैं। उनके प्राकट्य का गौण प्रयोजन दुष्ट असुरों का संहार करने तथा अल्पज्ञों द्वारा अनर्गल नास्तिकवादी नास्तिकतावादी प्रचार को रोकना है। भगवान की अहेतु की कृपा से भगवान द्वारा मारे जाने वाले असुरों को मोक्ष प्राप्त होता है। भगवान का सार्थक प्राकट्य सामान्य जन्म से सदैव भिन्न होता है। यहाँ तक कि शुद्ध भक्तों का भी भौतिक देह से कोई संबंध नहीं होता और सच्चिदानंद रूप में प्रकट होने वाले भगवान निश्चित रूप से भौतिक स्वरूप द्वारा परिसीमित नहीं होते। ॐ ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो आज हम तीसरे स्कंद के पहले अध्याय में पढ़ रहे हैं कि महात्मा विदुर उद्धव जी से भगवान कृष्ण के संदर्भ में चर्चा कर रहे हैं। पिछले श्लोक में उद्धव जी से चर्चा करते हुए महात्मा विदुर ने कहा था कि भगवान तो जितने भी दुखी लोग हैं संसार में, तो भगवान उन्हें सांत्वना देने के लिए प्रकट होते हैं या सांत्वना देने का प्रयास करते हैं। फिर भी कौरवों ने इतना गलत कृत्य किया और इतना उन्होंने अत्याचार किया, किंतु यह सब कुछ जो है भगवान कृष्ण की उपस्थिति में, भगवान कृष्ण जो है इस भूमि पर उपस्थित होते हुए चल रहा था। और सिर्फ कौरव ही नहीं बल्कि अन्य भी बहुत सारे असत असत व्यक्ति राजवेश में राजा के पद प्राप्त किए हुए अनेकों रूप से संसार में लोगों को लोगों को कष्ट दे रहे थे। तो निश्चित रूप से भगवान जब प्रकट होते हैं तो उनके प्रकट होने से इस प्रकार के अत्याचारी व्यक्तियों का अंत होता है। हालांकि भगवान अजन्मे हैं तब भी वह प्रकट होते हैं। अजस्य जन्मोत्पथ, जन्म उत्पथ नाशनाय, जो उत्पात मचाते हैं, उत्पात मचाने वाले जो लोग हैं, अर्थात जो असत लोग हैं, विशेष करके अगर वह बहुत ऊंचे पदों में हैं और उनकी शक्ति इतनी बढ़ जाती है कि लोक में कोई भी उनका सामना नहीं कर सकता, तो उस समय भगवान जो अजस्य हैं, अजस्य अर्थात जो अजन्मे हैं, जिनका कोई जिनकी कोई भौतिक उत्पत्ति नहीं होती है, अर्थात किसी प्रारब्ध के कारण जो जन्म नहीं लेते हैं, ऐसे अजस्य भगवान जो हैं जन्म ले लेते हैं, ऐसे अजन्म भगवान जो हैं प्रकट हो जाते हैं। तो और इस उद्देश्य को स्थापित करने के लिए जब भगवान यहाँ पे प्रकट होते हैं तो ऐसे कार्य कर देते हैं, कर्माण्य कर्तुः ग्रहणाय पुंसाम, ऐसे कार्य करते हैं जिसे हर कोई उसको, उसके प्रति आकृष्ट होता है और उससे कुछ सीख सकता है। तो एक तो लोगों का मन आकर्षित कर लेते हैं अपने कृत्य से भगवान, और साथ ही साथ उपदेश भी या एक उपदेश प्रदान करते हैं या बहुत सारा उदाहरण स्थापित कर देते हैं जो कि मानव अपने जीवन में अपना सके। तो कर्माण्य कर्तुः, तो अजस्य भी हैं अकर्तु भी हैं। अजस्य का अर्थ होता है अजन्मे हैं, पूर्व कर्म के कारण वो जन्म नहीं ले रहे हैं। अजन्मे का अर्थ यह निकलता है कि सामान्य जो जीव है वो पूर्व कर्म फलों के कारण जन्म लेते हैं, किंतु भगवान जब यहाँ पर प्रकट होते हैं तो उनका जन्म दिव्य होता है। वह साधारण जो जीव इस संसार में जैसे जन्म लेते हैं वैसे उनका जन्म नहीं होता, वैसे उनका प्राकट्य नहीं होता। क्यों? क्योंकि वो अजन्मे है। कभी-कभी लोग अजन्मे का अर्थ यह निकालते हैं कि जिसका कोई भौतिक माता-पिता ना हो, तो वो भी सही है। अजन्मे का अर्थ होता है जिसने किसी माता के गर्भ से जन्म ना लिया हो, जिसका कोई माता-पिता नहीं है। आ, साथ ही साथ अजन्मे का अर्थ यह भी होता है कि जिसको इस भौतिक संसार में जन्म लेने के लिए कोई भी आ, मजबूर नहीं कर सकता। इस भौतिक संसार में जन्म लेने के लिए आ, उन्हें उन पर कोई जबरदस्ती नहीं कर सकता है। बाकी अन्य जितने भी जीव हैं, जब वह इस भौतिक संसार में जन्म लेते हैं तो आ, आ, वो मजबूर होते हैं जन्म लेने के लिए।
तो अजन्मे, अजस्य और अजन्मे, अजस्य है फिर भी जन्म लेते हैं, विदुर जी कह रहे हैं, महात्मा विदुर हैं, ज्ञानी व्यक्ति हैं, मतलब एक प्रकार से भगवान के अद्भुत गुणों का वर्णन कर रहे हैं। और कर्माणि कर्तुः, कर्म करते हैं किंतु उन्हें कर्म करने की कोई आवश्यकता नहीं है। कर अकर्मणि, अकर्तुः का अर्थ होता है हमारे कर्म जो हैं वो हमारे अभिलाषाओं से प्रेरित होती हैं, हमारे भोग इच्छाओं से प्रेरित होती हैं, लेकिन भगवान के कर्म जो हैं वो भौतिक अभिलाषा या उनके स्व इच्छा से प्रेरित नहीं होती है। भगवान का कर्म जो है वो भक्तों को संतुष्ट करने के लिए या सत्य स्थापित करने के लिए उनके कर्म का उद्देश्य होता है। क्यों? क्योंकि जब व्यक्ति पूरी तरह से संतुष्ट हो तो उसके मन में कोई इच्छा थोड़ी रह जाती है, उसके मन में किसी भी प्रकार का लोभ नहीं, लालच नहीं, किसी भी प्रकार का उसके मन में मनोकामना नहीं होती है, इसलिए उसे कोई कर्म करने की आवश्यकता नहीं है। तो अकर्तुः का अर्थ होता है जिसके मन में कोई लिप्सा ना हो, कोई तृष्णा ना हो, कोई मनोकामनाएँ ना हो। क्यों? क्योंकि भगवान अपने आप में परिपूर्ण है, इसलिए हम और आप जो हैं अपने आप में परिपूर्ण नहीं हैं। हालाँकि आत्मा कहा गया है कि आत्मा को भौतिक शरीर की आवश्यकता नहीं है, ये तो बात सही है, किंतु अपने आप में हम परिपूर्ण नहीं हैं। हमें भगवान के साथ जब हम जुड़ जाते हैं, जब योग में स्थित हो जाते हैं भगवान के साथ, तब हमारी परिपूर्णता होती है। अकेले हम परिपूर्ण नहीं हो सकते। और भौतिक शरीर या भौतिक जगत में तो निश्चित कतई हम परिपूर्ण नहीं हो सकते हैं। तो यहां पर विदुर जी इस प्रकार से भगवान की स्तुति कर रहे हैं, भगवान का गुणगान कर रहे हैं। तो पहली बात जो समझाई जा रही है अजस्य, दूसरी बात जो समझाई जा रही है अकर्तु, तीसरी बात जो समझाई जा रही है कि क्यों भगवान जन्म लेते हैं, चौथी बात जो समझाई जा रही है कि क्यों भगवान कर्म करते हैं। तत्पश्चात नान्वन्यथा कोर्हति देह योगम परो गुणानाम उत कर्म तंत्रम। उत मतलब कोई आवश्यकता नहीं है। उत का मतलब है कि क्यों, क्या हो सकता है, कैसे हो गया ये उत। उत अर्थात आश्चर्य। उत कर्म तंत्रम, कर्म तंत्रम अर्थात कर्म की, आ, कर्म जिन नियमों के अधीन किया जाता है, कर्म जहां जिन जिस आधार पर किया जाता है, उत कर्म तंत्रम। तो भगवान जब कर्म करते हैं इस संसार में तो वास्तव में उनके यहाँ पर आने की तो आवश्यकता है नहीं। तर्क ये लगाया जा रहा है, किंतु फिर भी आ रहे हैं। तो क्यों आ रहे हैं, यही बड़े-बड़े ज्ञानी लोग इस पर विचार करते हैं। और आकर कर्म क्यों कर रहे हैं? देह योगम परह गुणानाम, तीनों गुणों से तो भगवान परे हैं, अर्थात उनका शरीर जो है तीन गुणों से बना ही नहीं हुआ है, अर्थात उनका शरीर दिव्य है। तो दिव्य शरीर धारण करके इस संसार जो तीन गुणों से बनी हुई संसार है, उसमें प्रभु कैसे आ गए? क्योंकि जो तार्किक बुद्धि है उसे बात ये समझ में नहीं आती। जिस व्यक्ति को इस संसार से कोई संबंध नहीं है, अर्थात यहाँ पर उसका कोई लाभ नहीं है, यहाँ पर उसका आ, उसकी कोई इस संसार से आकांक्षा नहीं है या अपेक्षा नहीं है, वही संसार में क्यों आएगा? हम्म, हम्म, तर्क की बात है। चलिए तर्क के ऊपर एक, एक छोटी कथा सुनाते हैं, जैसे कि मन कैसे हमारा भ्रमित हो सकता है। तर्क कभी-कभी मन को ऐसे भ्रमित कर देता है। तर्क क्या है? परो गुणानाम, भगवान जो है गुणों से परे हैं। देह योगम, जब जो व्यक्ति यहाँ पर इस संसार में देह धारण करता है, देह योगम, देह के संपर्क में आता है, तो वो इसलिए उस देह के संपर्क में आता है क्योंकि गुणों का उस पर प्रभाव होता है। लेकिन भगवान का तो गुणों से दूर दूर तक कुछ लेना देना नहीं है, अर्थात गुण उनको प्रभावित कर ही नहीं सकते हैं। मतलब सत्व गुण, रजोगुण, तमोगुण उन्हें प्रभावित तो कर ही नहीं सकते हैं, भगवान को छू भी नहीं सकते हैं, भगवान के ऊपर उनका कोई असर नहीं पड़ता है। तो फिर कैसे यहाँ पर अप, अपना स्वरूप जो है प्रकट करते हुए भगवान यहाँ पर कार्य कर रहे हैं? यह तर्क है।
तो इस तर्क को कैसे समझा जाए उसके लिए विशेष बुद्धि की आवश्यकता पड़ती है। आपसे, आपको हम कथा सुनाते हैं, लेकिन उस कथे में, कथा में आ, आप, आपको अपनी बुद्धि का प्रयोग करना है। सोचिए, एक गांव में सिर्फ दो नाई हैं। नाई जानते हैं? बार्बर, जो आपके बाल काटता है और पुरुषों का दाढ़ी मूछ करता है, नाई। तो एक गांव में दो नाई हैं। आप उस गांव में जाते हो, आप दे, देखते हो कि एक जो नाई है लंबे बाल रखा हुआ है, उसकी दाढ़ी मूछ जो है बड़ी भद्दी भद्दा सा है, मतलब लंबी लंबी दाढ़ी मूछ, बिल्कुल अजीब लग रहा है। और दूसरा जो नाई है बड़ा ही साफ सुथरा नाई है। तो आप किसके पास जाकर अपने बाल कटवाओगे या अपनी दाढ़ी मूछ करवाओगे? विचार कीजिए इसके ऊपर, दो सेकंड का समय देते हैं। आपसे, आप में से बहुत लोग सोचेंगे कि जो साफ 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 सुथरा है उसके पास जाना चाहिए। भाई बात तो सही है, जिसको खुद के, जो खुद के ही बाल और मूछ और दाढ़ी ऐसे रखेगा वो क्या हमारे, हमें मदद करेगा। तो ऐसे हमारी बुद्धि सोच सकती है, किंतु यहाँ पर हमारी बुद्धि जो है वो थोड़ी सी गलत मार्ग पर चली गई। मतलब उस बुद्धि ने आ, सिर्फ आ, बुद्धि ने ठीक से विचार नहीं किया। क्यों? देखिए, गांव में सिर्फ दो नाई हैं, तो अगर किसी को भी बाल कटवाना है तो इनमें से किसी दो नाई नाइयों इन दो नाइयों में से किसी एक के पास आना पड़ेगा। तो जिसके जिसके बाल अच्छे से कटे हुए हैं, दाढ़ी मूछ अच्छी है, उस नाई के दाढ़ी मूछ किसने बनाई होगी? जो भद्दा, जिसके जिसकी दाढ़ी, जिसकी मूछ बड़ी हो, जिसके बाल बड़े हो, तो ठीक दिख नहीं रहा है, उसने बनाई होगी ना। तो अर्थात उसका हाथ जो है नाई के कामों में बहुत अच्छा है। और इसके बाल और इसके दाढ़ी मूछ किसने बन, किसने बनाई होगी? जो भद्दा दिख रहा है, उस नाई ने जो साफ सुथरा है। तो कला किसकी श्रेष्ठ है? जो नाई भद्दा है उसकी कला श्रेष्ठ है, हालांकि दिखने में वो भद्दा दिख रहा है। तो तर्क ये है। तो बहुत संक्षिप्त में जल्दी में आपको ये बता दिया, आमने सामने रहते तो और आनंद आता देख कर कि कितने लोग क्या सोचते थे, है ना। तो उसी प्रकार से कुछ लोग तर्क लगाते हैं कि क्या तर्क लगाते हैं, भगवान का यहाँ पर इस संसार में उनकी कोई अभिलाषा पूर्ति नहीं हो रही है, यहाँ पर उनका कोई मकसद नहीं है, मतलब उनके स्वयं का कुछ एम्बिशन नहीं है, उनका स्वयं का कुछ उन्हें मकसद पूरा नहीं करना है, तो किस कारण से आ गए यहाँ पर? और यहाँ पर आ, कोई शरीर, उनका शरीर जो है गुणों के अधीन नहीं होता है, तो फिर क्या काम करेंगे यहाँ पर? तर्क ऐसे कर, तर्क जो है तार्किक बुद्धि जो है हम इस प्रकार से थोड़ा सा भ्रमित कर देती है। इसलिए विदुर जी कहते हैं अजन्मा जन्म लेता है और जो अकर्तु है वो कर्म करता है। और उसके पीछे विदुर जी समझाते भी हैं क्यों। उत्पथ नाशनाय, जो उत्पात मचाते हैं, अर्थात जो उत्पत्ति हैं, अर्थात जो दूसरों को परेशान करते हैं और खुद इतने शक्तिशाली हो जाते हैं, इतने समृद्ध हो जाते हैं कि कोई उन्हें रोक नहीं सकता, तो ऐसे उत्पाती लोगों को सही मार्ग पर लाने के लिए, उन्हें दंडित करने के लिए भगवान इस संसार में प्रकट होते हैं। जब कोई नहीं कर सकता है तो फिर भगवान आकर वह कार्य करते हैं। जब देवता भी नहीं कर पाते, कोई भी नहीं कर पाता वह कार्य, तो फिर स्वयं भगवान आते हैं। तो असुरों की तो बहुत संख्या बढ़ गई थी, आसुरी प्रवृत्ति के जो लोग हैं उनकी संख्या खूब बढ़ चुकी थी। देख लीजिए ना, ना कुरुक्षेत्र के रणभूमि में पांडवों के पक्ष से सिर्फ सात अक्षौहिणी सेना थी, कौरवों के पक्ष पक्ष से ग्यारह। तो सोच सकते हैं कि कितने प्रचंड मात्रा में ऐसे बड़े ही बलशाली योद्धा जो अधर्म करना चाहते थे, जो असत थे, वह इस भूमि पर मंडरा रहे थे, इस भूमि पर घूम रहे थे। तो इसलिए श्री भगवान यहाँ पर अवतरित हो गए। तो ये बात यहाँ पर समझाई जा रही है। अच्छा, अब थोड़ा सा सिद्धांत समझने का प्रयास करेंगे कि भगवान जो हैं मात्र यह व्यक्त कर देते भगवान कि असुरों का संहार हो जाए, तो भगवान के शब्दों में या भगवान की इच्छा में इतनी शक्ति है कि वो कार्य अपने आप संपन्न हो जाएगा। इसलिए भगवत गीता में इस पर थोड़ा सा और प्रकाश डाला गया है। भगवान सिर्फ जो उत्पात मचा रहे हैं उनको नष्ट करने के उद्देश्य से सिर्फ नहीं आ रहे हैं, बल्कि साथ ही साथ परित्रणाय साधुना, उन उनके प्रति जो लोग आस आस लगाकर बैठे हुए हैं, जिनके भगवान के, जो भगवान से आशाबद्ध हैं, ऐसे उनके भक्तों की से प्रेम दर्शाने के लिए, उनके साथ प्रेम संबंध या प्रेम में व्यवहार व्यतीत करने भगवान यहाँ पर प्रकट होते हैं। ये उनके ऐसे भक्त तो इसी संसार में है ना, इसे कहा जाता है साधु, परित्रणाय साधूनाम विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। संस्थापन करने आते धर्म की, लेकिन उसके पहले जो मुख्य उद्देश्य प्रभु का वह है परित्रणाय साधूनाम। तो उनके जो भक्त हैं, जो सतमार्ग पर चलने वाले व्यक्ति हैं, सिर्फ उन्हें सुरक्षा ही न देने की, सिर्फ सुरक्षा प्रदान करने के हेतु से नहीं, बल्कि उससे कहीं अधिक सुरक्षा तो प्रदान होगी उन्हें जब भगवान आते हैं, लेकिन तो उससे अधिक होता है उनका जो भगवान के प्रति प्रीति है, प्रीति भाव है, जिसमें खूब विघ्न आ रहा है। क्यों? क्योंकि उत्पात इतनी मच रही है। तो उस प्रीति भाव को और आ, आ, व्यक्त करने हेतु उस प्रीति को, उस संबंध को, प्रीति संबंध जो है और उजागर हो जाए में प्रकट होते हैं। जैसे एक उदाहरण देते हैं कि देख लीजिए, ब्रज में कृष्ण लीला के संदर्भ में ही उदाहरण देते हैं कि जब भगवान ब्रज में प्रकट हुए तो माता यशोदा जो हैं और माता यशोदा जैसे जितने और आ, माताएँ थीं, उनमें से कुछ धात्री थीं, उनमें से कुछ जो है भगवान के रिश्तेदारी में थीं, सबका स्नेह भगवान के प्रति मातृ स्नेह था, मातृ प्रेम था, मात, माता तुल्य स्नेह था सबका। तो माता यशोदा और अन्य भी। तो भगवान जो है आ, उनका उनका ये जो आ, प्रेम है, उस प्रेम को प्राप्त करने, उस प्रेम का आनंद स्वयं लेने और साथ ही साथ उनके भी मन को बहुत आ, आ, संतुष्ट करने हेतु भगवान आकर लीला करते हैं। हम और आप जो काम करते हैं वो हमारी लीला नहीं होती है। अंग्रेजी में कहा जाए तो हम और आप जो है टाइम पास करते हैं, भगवान पास टाइम करते हैं। टाइम पास क्या होता है, मतलब हमें पता ही नहीं चलता कि समय कब निकल गया और देखते ही देखते जो है बोरिया बिस्तर बांधकर हमें दूसरे शरीर की ओर रवाना होना पड़ता है। लेकिन भगवान जब यहाँ पर आते हैं तो टाइम पास नहीं होता उनका, उनका पास टाइम होता है। पास, पास टाइम का अर्थ, अर्थ होता है लीला। भगवान की लीला होती है। लीला का अर्थ होता है भगवान और भगवान के भक्त अनन्य भाव से सुख का आनंद प्राप्त करते हैं लीला में। जैसे उदाहरण के लिए माता यशोदा। माता यशोदा भगवान को सवेरे सवेरे रवाना कर देती हैं, भगवान चले जाते हैं गौचारण करने के लिए। छोटे से बालक हैं, बड़े उमंग में भगवान निकलते हैं, सारे सखाओं के साथ सबके सब चले जाते हैं वन में, जो वन और उपवन है गांव के बाहर, कभी जमुना जी के किनारे, कभी थोड़ा सा अन्य स्थानों में भी भगवान चले जाते हैं। जो वन उपवन है वहाँ पर एकदम बहुत ही रसीली और बहुत ही स्वादिष्ट घास मिलता है गैयों को खाने के लिए, तो वहाँ चले गए। अब माता यशोदा और अन्य माताएं जो हैं वो दिन भर आंख से आंसू बहाते रहते हैं, बार बार आकर उसी दिशा में देखते रहते हैं जहाँ से भगवान लौटेंगे। कभी खिड़की से देखते हैं, कभी दरवाजे पर खड़े होकर देखते हैं, कभी एक दूसरे से पूछते हैं कि समय हो गया क्या, अरे कितनी देरी हो गई। कभी कभी तो सूर्य देव से थोड़ा नाराज़ हो जाते हैं कि आज लगता है सूर्य भगवान, हर दिन हर दिन नाराज़ होते हैं और हर दिन यही बात कहेंगे कि पता नहीं सूर्यदेव जो हैं कितने कठोर हो गए हैं, आज धीमी गति से सूर्यदेव जो हैं अंतरिक्ष में अपनी यात्रा कर रहे हैं। आगे सूर्य सूर्य नारायण जो है बहुत धीरे से बढ़ रहे हैं सूर्यदेव। और फिर भगवान शाम में आते हैं, जब आ जाते हैं तो माता यशोदा उन्हें देखती हैं कि भगवान चौखट पर खड़े हैं या चौखट से भीतर आ गए हैं। तो कुछ समय तक माता यशोदा को यही बात समझ में नहीं आती कि भगवान सही में आए हैं या कहीं उनकी कल्पना है, क्योंकि दिन भर यही तो कल्पना करती थी। कोई भी आहट होती तो तुरंत उन्हें लगता कहीं मेरा ला, कहीं मेरा लाला तो नहीं आ गया, कहीं मेरा कन्हैया तो नहीं आ गया। दौड़ कर जाती थी, दरवाजे पर आहट हो जाए, खिड़की पर आहट हो जाए, कहीं पर भी घर में भी आहट हो जाए तो दौड़ कर पहुंच जाती थी कि कहीं कन्हैया तो नहीं आ गया है। तो कभी कभी तो माता यशोदा दिन भर देख, उन्हें ऐसे भ्रम हो जाता कि कन्हैया को देख रही हैं। कभी कभी बातचीत करने लगती माता यशोदा जो है ऐसे ही माता यशोदा को लगता कि कन्हैया जो है घर में ही है और उनसे बात करने लगती कि अरे कान्हा आज तो जल्दी आ गया लाला, हम्म गैया कहाँ है, गैया ठीक से खाई कि नहीं खाई। और फिर कोई पूछता कि यशोदा किससे बात कर रही हो, तब उन्हें समझ में आता कि मन में ही अपनी कल्पना कर कर बातचीत खुद से कर रही है वो, क्योंकि कृष्ण वहां पर है नहीं। तो दिन भर ऐसे माता यशोदा का चलते रहता, मन जो है आ, उनका हमेशा कृष्ण के लिए लालायित रहता। कृष्ण की जो कृष्ण के लिए यह जो लालसा है, कभी यशोदा को यशोदा माता के आँखों में आँसू ले आते तो कभी माता यशोदा जो है स्तब्ध रह जाती, कभी माता यशोदा दरवाजे पर जाकर खड़ी हो जाती, कभी माता जो है दरवाजे से बाहर निकल कर बाहर जो मार्ग है उस पर अपने दृष्टि डालती, कभी माता यशोदा छत पर चले जाती, कभी जो है खिड़की में से देखती, कभी कुछ नौकरों को भेजती कि जाकर पता देखो, जरा बाहर जाकर देखो, थोड़ी दूरी तक जाकर देखो कि कहीं आ तो नहीं रहा है, बहुत भूखा होगा, प्यासा होगा, धूल में, धूल से उसका शरीर लिप्त होगा, इत्यादि इत्यादि इत्यादि। माता यशोदा ऐसे। तो कृष्ण जब वहां पर खड़े रहते हैं, कन्हैया श्याम सुंदर जी खड़े हैं वहां पर, ठाकुर जी खड़े हैं, तो माता यशोदा दो क्षण के लिए यह विचार करती है कि कहीं ये मेरी कल्पना तो नहीं है। बोल भी देती कभी कभी, लाला तू ही है कि कोई और है, कि मेरा मन का भ्रम तो नहीं है। तो माता यशोदा को विश्वास दिलाने हेतु कान्हा जी जो हैं दौड़कर माता यशोदा की गोदी में कूद जाते हैं और जैसे माँ यशोदा की गोदी में कूद जाते हैं, माता यशोदा फूट फूट कर रोने लगती हैं और वहीं पर भगवान का जो है उनके हाँ अश्रुओं से ही भगवान का अभिषेक हो जाता है। फिर भगवान कहते माई क्या कर रही है ये, हम्म एक तो दिन भर रोते रहती है कि मैं नहीं हूं, मैं बाहर हूं, और जब मैं आता हूं फिर भी रो रही है, ऐसे कैसे चलेगा, क्यों रो रही है, अब तो मैं तेरे गोदी में बैठा हूं, तू मुझे पकड़ी हुई है, अब क्यों रो रही है। तो माँ माता यशोदा कुछ बोल नहीं पाती। फिर उसके बाद भगवान और भी लीला लीलाएं होती रहती हैं। तो यह जो आ, आ, भक्तों के साथ भगवान आ, रसों का या ये जो शुद्ध भावनाओं का आदान प्रदान है, वो भगवान जो है आ, उस आदान प्रदान को या उस प्रेम को इस जगत में व्यक्त करने हेतु प्रकट होते हैं, उसका आनंद लेने हेतु प्रकट होते हैं। माता यशोदा और अन्य जितने भी आ, माताएं हैं ब्रज में, उनको आनंद प्रदान करने हेतु भगवान प्रकट होते हैं। तो यह कारण है भगवान के प्राकट्य का। और कुछ आ, अल्प बुद्धि वाले लोग यह सोचते हैं कि भगवान क्योंकि यशोदा के या देवकी के गर्भ से प्रकट हुए हैं, वैसे तो कथा यह है कि भगवान देवकी के गर्भ में स्थित थे, प्रकट तो एक क्षण में हो गए, चतुर्भुज रूप धारण करके प्रकट हो गए। दे, देवकी जी का गर्भ जो है वो खाली हो गया और भगवान प्रकट हो गए, व्यक्त हुए। वो तो देवकी माँ ने प्रार्थना की ना कि प्रभु जो है ऐसा इस स्वरूप में तो कंस जो है मेरा, हमारा भाई जो है वो और द्वेषी हो जाएगा और आपको चोट पहुँचाने का प्रयास करेगा। तो माँ का हृदय था, अपने बालक के सुरक्षा के बारे में सोच रही थी, तो उन्होंने तुरंत कहा कि आप अपना वेश बदल दीजिए। तो उस समय भगवान ने बाल स्वरूप धारण किया। ये भी मान लेते हैं कि अगर यशोदा माँ के यहाँ भगवान ने जन्म लिया है, जैसे कि आ, आ, रूप गोस्वामी कहते हैं, जीव गोस्वामी जो है उसका प्रमाण भी देते हैं, तो आ, भगवान जो है आ, जो आ, पूर्व कर्म से आ, प्रेरित होकर जन्म नहीं ले रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं कि पिछले जीवन में भगवान ने कुछ ऐसे कर्म किए थे जिसके वजह से आ, नंद बाबा के यहाँ उन्होंने जन्म लिया, वहां पे प्रकट हुआ। बस अपने स्वेच्छा से, अपने स्वेच्छा से भगवान वहां पर प्रकट हुए। तभी तो भगवान जो है भगवत गीता, क्योंकि बहुत सारे लोग भगवत गीता को आ, मानते हैं, ये मानते हैं कि भगवत गीता में सत्य कहा गया है, तो भगवत गीता में भगवान स्वयं कहते हैं ना, न मे कर्माणि लिम्पन्ति न मे कर्म फलस्पृहा इति माम योऽभिजानाति कर्मभिर्न स बध्यते। भगवान कहते हैं न मे कर्माणि लिम्पन्ति, किसी भी कर्म का और कर्म फल का मुझ पर कोई भी असर नहीं होता, हो भी नहीं सकता, क्योंकि मैं कर्म से बाधित नहीं हूं। तो कोई भी कर्म जो है ना तो मुझे मायूस करता है, ना ही मुझे हर्षित करता है। कोई भी कर्म आ, मुझे आ, आ, अपने आप को आ, अपने पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए प्रेरित नहीं करता कि आज से मुझे अपना पर्सनालिटी डेवलपमेंट करना है, इसलिए ऐसा नहीं होता भगवान। न मे कर्माणि लिम्पन्ति, भगवान में कोई कमी ही नहीं है, तो और डेवलपमेंट किस चीज़ का किया जाए, कौन से अपने चरित्र की वृद्धि करनी है भगवान को, या अपने चरित्र का और कौन सा भगवान ने चरित्र जो है और सुंदर बनाना है। भगवान का चरित्र पहले से अति सुंदर है। तो न मे कर्माणि लिम्पन्ति न मे कर्म फल स्पृहा। और कर्म करने के बाद कभी कभी लोग बोलते हो हो वो तो इस चीज का भगवान के ऊपर असर पड़ गया, उस चीज का भगवान पर असर पड़ गया। किसी चीज का असर नहीं पड़ता है भगवान पर। जैसे कभी कभी अपने छोटे से बालक के लिए भगवान जो, अपने छोटे से बालक के लिए पिता जो है घोड़ा बनकर उसे घुड़सवारी करवाता है, तो तो प्रेम है। उसी प्रकार से भगवान यहाँ पर किन्हीं लोगों की जो कथित उनकी कही हुई वाणी है उसको प्रेम पूर्वक स्वीकार लेते हैं और उनके वाणी को भगवान जो है सत्य ठहराते हैं। लेकिन यस पूरी तरह से वह अपनी स्व इच्छा से करते हैं। यमराज जी या फिर बाकी जितने भी अन्य जो यहाँ पर साक्षी लोग हैं उनके अधीन नहीं, या सृष्टि का जो नियम है सृष्टि के नियम के अधीन कार्य नहीं करते हैं भगवान। क्यों? उसकी चर्चा की जाएगी, अभी तो इस पर चर्चा करते हैं। न मे कर्माणि लिम्पन्ति, तो न मे कर्माणि लिम्पन्ति अर्थात मुझे किसी भी प्रकार का कर्म जो है विमोहित नहीं कर सकता, मुझे किसी भी प्रकार का कर्म जो है दूषित नहीं कर सकता, मुझे किसी भी प्रकार का कर्म जो है मुझे मुझमें कोई विकास नहीं ला सकता कि अच्छा पहले से थोड़ा बेहतर हो जाएंगे भगवान, ऐसे कोई बात नहीं है। ना तो उनमें कोई कमी है और ना ही भगवान को कुछ प्राप्त करने की इच्छा होती है। तो न मे कर्माणि लिम्पन्ति और न मे कर्म फल स्पृहा। न मे कर्म फल फल स्पृहा का अर्थ होता है कर्म फल जो होता है वो भगवान को आकर्षित नहीं करता, ना ही भगवान कर्म फल से प्रभावित होते हैं। कभी कभी लोग जो है कर्म फल से इसलिए आकर्षित होते हैं या प्रभावित हो जाते हैं क्योंकि कर्म फल उन्हें आनंद देगा, और कभी कभी लोग जो है कर्म फल से इसलिए थोड़ा सा प्रभावित हो जाते हैं क्योंकि कर्म फल जो है उन्हें दुख प्रदान करेगा। तो जिनके मन में सुख दुख सुख दुख की ऐसी सुख दुख की भूमिका होती है, सुख दुख की कल्पना होती है जिसके मन में, जिसके जीवन में, फिर कर्म फल स्पृहा, वो कर्म कर्म फल से आकृष्ट होता है, कर्म फल से प्रभावित होता है, कर्म फल को जानता है। भगवान जो है कर्म फल से कभी भी प्रभावित नहीं होते हैं और कर्म फल फल प्राप्त करने के हेतु से कभी कर्म नहीं करते, क्योंकि फल उन्हें कोई भी फल प्राप्त करने की आवश्यकता नहीं है। तो भगवान परिपूर्ण है, कहने का अर्थ यह है कि भगवान परिपूर्ण है। इति माम यो भी जानाति, जो इस बात को समझ जाता है, जिसे ये बात सिर्फ समझ में ना आए बल्कि उसे साक्षात्कार हो जाए, है ना। जैसे कभी कभी गणित समझ में आ जाती है ना हमके, ओ अब समझ में आया। जैसे हमने वो कथा बताई थी तो कुछ लोगों को समझ में आई होगी कि आ जिस नाई का दाढ़ी, मोछ, बाल ठीक से नहीं है, इसका मतलब है दूसरे नाई ने उसका ठीक से काम नहीं किया। अच्छा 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 अब बात समझ में आ गई, है ना? तो कभी कभी जो है हमारे, हमें ऐसे साक्षात्कार हो जाता है, हमें बात समझ में आती है। हैं हम समझदार लोग, लेकिन बात समझ में कभी कभी आती नहीं, और जब समझ में आती है तो व्यक्ति कहता अच्छा अब बात समझ में आ गई। उसी प्रकार से यहाँ पर कहा गया, इति माम यो भी जानाति, इति माम यह जो व्यक्ति इस प्रकार से मुझे समझ जाता है कि अच्छा अब बात समझ में आई कि कोई कर्म फल से प्रेरित ना होकर भी कर्म करते हैं और न मे कर्माणि, और किसी कर्म का उन पर प्रभाव पड़ता भी नहीं है। अच्छा अब ये बात समझ में आ गई। तो ये बात उसी को समझ में आएगी जिसकी बुद्धि उसे ग्रास्प कर सके, जिसकी बुद्धि इस ज्ञान को धारण कर सके, इस ज्ञान को ग्रहण कर सके। जिसकी बुद्धि इस ज्ञान को ग्रहण नहीं कर पाती है उसके लिए एक ही पर्याय है, अपनी बुद्धि का और विकास करना। क्योंकि हर व्यक्ति के पास क्षमता तो होती है कि इस बात को समझे, लेकिन कभी-कभी समय लग सकता है, और समय इसलिए लगता है क्योंकि बुद्धि का और विकास करना आवश्यक है। तो बुद्धि का विकास करना चाहिए। बुद्धि का विकास करने में हमारे पास ज्ञान उपलब्ध है और ज्ञान के साथ-साथ मार्गदर्शन भी उपलब्ध है। इति माम यो भी जानाति कर्मभिर् न निबध्यते। अब सोचिए, कर्मभिर् न सबध्यते। जो इस बात को समझ जाता है कि ओ अब समझ में आया, अच्छा मतलब इन, इनको कोई कर्म फल प्रभावित नहीं करता, इनको कोई कर्म प्रभावित नहीं करता है, बिल्कुल मुक्त आत्मा है, बिल्कुल शुद्ध आत्मा है, बिल्कुल ही निष्पाप आत्मा है, बिल्कुल ही पुण्य आत्मा है, मतलब पूरी तरह से परिपूर्ण है ये। ओ उस व्यक्ति के साथ क्या होता है? उस व्यक्ति को अपने आप ही कर्म और कर्म फल से मुक्ति प्राप्त हो जाती है। देखिए, हम्म, कहा जाता है ना कि कभी-कभी अगर किसी ने कुछ गुनाह किया है, कैदी आ, हो गया है, है ना, वह गुनहगार है, उसे सजा दी गई है, तो आप जो हैं अपने देश के जो सबसे वरिष्ठ व्यक्ति हैं, जैसे कि भारत में हमारे राष्ट्रपति हैं, तो आप जो हैं उन्हें आप उनसे याचना कर सकते हो कि उन्हें माफ़, कि राष्ट्रपति जी आपको माफ़ कर दें। प्रेसिडेंशियल पार्डन बोलते हैं उसको, कि माफ़ कर दें, है ना। और अगर राष्ट्रपति जी आ, आ, के सलाहकारों ने और अन्य जो भी आ, सज्जन व्यक्ति हैं उन्होंने सलाह दे दी और राष्ट्रपति जी ने भी स्वयं के परीक्षण से पता कर लिया कि यह व्यक्ति जो है आ, सुधर सकता है, इसलिए इसका गुनाह माफ़ कर दिया जाए, तो राष्ट्रपति जी गुनाह माफ़ भी कर सकते हैं कि ठीक है, आपका गुनाह माफ़ कर दिया गया और अब आप अब आप अपनी सजा से मुक्त हो। तो संपूर्ण सृष्टि के जो राष्ट्रपति हैं या कर्ता हैं, स्रोत जो हैं, वो श्री भगवान है। अहम सर्वस्य प्रभवो मत्तः सर्वं प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते मां बुधा भाव समन्वितः। मैं ही सब चीज का स्रोत हूँ, मुझसे ही सब कुछ, सब चीज, सबकी उत्पत्ति होती है। यह बात जो जान जाता है वो श्रद्धापूर्वक मेरे भजन में लग जाता है। ये भी बात, ये भी ज्ञान भगवत गीता में भगवान समझाते हैं। देखिए, सब कुछ बहुत अच्छे से भगवत गीता गीता में समझाया गया है। तो कितना भी तर्क व्यक्ति कर ले, गीता में सारे तर्कों को आ, का सही उत्तर या सही दृष्टिकोण भगवत गीता में दिया गया है। हाँ, तो ये बात सिद्ध हो गई कि भगवान जो है, क्योंकि सब चीज के स्रोता स्रोत हैं, तो फिर अगर भगवान ने कह दिया गुनाह माफ, तो गुनाह माफ। तो गुनाह कैसे माफ माफ होता है? एक गुनाह अर्थात जो ये हम पाप पुण्य के चक्र में यहाँ पर फंसे हुए हैं, या सुख का के प्रयास में यहाँ पर सुख दुख के चक्र में जो है अटक गए हैं, तो यह जो चक्रव्यूह है उससे मुक्त होने के को ही गुनाह माफ कहा गया है। तो वह जो मुक्ति है आ, या उससे बाहर निकलने का आ, हमारा प्रयास सफल हो, इसके लिए एक मार्ग जो यहाँ पर बताया गया है, जो कि बहुत ही आसान है और सभी के लिए संभव है, वह है कि भगवान के यहाँ पर उनके प्राकट्य को आ, का सही अर्थ व्यक्ति समझे। जो भगवान इस जगत में प्रकट होते हैं तो उसका अर्थ जो है सही में व्यक्ति समझने का प्रयास कर दे तो वह कर्म बंधन से मुक्त हो जाता है। ठीक है, तो यह बात सिद्ध हो गई। अब हमारे और आपके बारे में बात करते हैं कि हमारी और आपकी स्थिति कैसी है, क्योंकि भगवान के जन्म और भगवान के कर्म के बारे में यहाँ पर कहा गया है ना। तो आ, आपके और हमारे स्थिति क्या है, हम आ, हमारा जन्म कैसे होता है और उस संदर्भ में हमें क्या समझने की आवश्यकता है। तो हमारा जो जन्म है वो यही व्यक्त कर रहा है कि हम कर्म कर्म बंधन में अटके हैं या फंसे हैं। तो ठीक है, हमने एक बात यहां पर कह दी थी पहले। हमने क्या बात कही थी कि एक सरल मार्ग है कि भगवान का ये कर्मों को और उसकी दिव्यता को अगर समझ जाए व्यक्ति, तो व्यक्ति कर्म बंधन से मुक्त हो जाता है। तो बात तो बहुत बड़ी कर दी, कहीं ऐसा तो नहीं है कि छोटी मुंह बड़ी बात हो जाए, कहीं ऐसा तो नहीं है कि बात तो ये कह दी है, कहा भी है गीता के आ, गीता का जो ज्ञान है वहीं से ये बात कही गई है। तो अगर मन में शंका आ जाए ऐसे कि कहीं मुंह के बल तो ना गिरना पड़े, तो इसलिए भगवान समझाते हैं, एवं ज्ञात्वा कृतं कर्म पूर्वैरपि मुमुक्षुभिः कुरु कर्मैव तस्मात् त्वं पूर्वै पूर्वातरं कृतम्। भगवान कहते हैं एवं ज्ञात्वा कृतम कर्म, यही आ, सत्य जानते हुए पूर्व काल में जो मुमुक्षु लोग थे, मुमुक्षु का अर्थ होता है जो तपस्वी हैं और आ, अपने कर्मों द्वारा मुक्ति के मार्ग पर बहुत आगे बढ़ चुके हैं, अपने आ, कर्म द्वारा जो है मुमुक्षु मुक्ति प्राप्त हो गई उनको, मतलब बस अब इस संसार में खाली शरीर धारण किया हुआ किया हुआ है, अन्यथा पूरी तरह से उनका मक्त जो मन जो है पूरी तरह से एक संसार से विमुक्त हो गया है।
इन्हें कहते हैं मुमुक्षु। तो पूर्व काल में अर्थात आज से पहले, क्योंकि आज हम ये सुन रहे हैं ना, तो आज से पूर्व या जब अर्जुन जी श्रवण कर रहे थे तो अर्जुन जी को बात, यही बात भगवान कह रहे हैं कुरुक्षेत्र के रणभूमि पर कि पूर्व काल में जो मुमुक्षु थे, अर्थात जो मन से पूरी तरह से संसार से निरासक्त तो हो चुके थे और जो परम सत्य है उसमें मन लगा लिया है, ऐसे मुक्तात्मा जो है मुमुक्षु, जो मुक्ति बहुत आगे पहुँच गए हैं कि जब इतने इतने विकास कर चुके हैं वो, इतना एडवांस हो चुके, इतने एडवांसमेंट हो चुका है उनका स्पिरिचुअल एडवांसमेंट कि बस शरीर त्यागते ही वे संसार से मुक्त हो जाएँगे। अभी तो शरीर है ना, तो शरीर त्यागते ही जब समय होगा शरीर त्यागने का, तो क्योंकि इतना विकास कर चुके हैं वो लोग कि अभी मुक्त हैं, किंतु शरीर त्यागने पर वह संसार से मुक्त होकर भगवत धाम चले जाएँगे। तो ऐसे पूर्व काल के जो मुमुक्षु हैं, मतलब बहुत मुमुक्षु भी भगवान जो है ना बहुवचनीय शब्द कह रहे हैं, मुमुक्षु भी पूर्व काल में और पूर्व पूर्व काल में ऐसे बहुत सारे आ, आ, शुद्ध आत्माएँ हुई हैं जिन्होंने इसी बात को जानते हुए, किस बात को जानते हुए कि भगवान का जो कृत्य है, कर्म है संसार में, वो अति दिव्य है। वो कर्म और कर्म फल से प्रेरित नहीं है और प्रभावित नहीं है। तो इस सिद्धांत को जानते हुए पूर्व काल में जो शुद्ध आत्माएँ थीं, उन्होंने अपना कर्म वैसे ही किया। अर्थात उन्होंने क्या किया, वो सिर्फ भगवान के दिव्य लीलाओं का स्मरण किया करते थे। एवं ज्ञात्वा कृतम कर्म, इस प्रकार से वह कर्म करते थे। यह सारे शुद्धात्माएँ कर्म करती थीं। कौन सा कर्म करते थे? जो भी कार्य करते थे अपने जीवन में, उन कार्यों में हमेशा स्मरण क्या करते थे? एवं ज्ञात्वा। एवं ज्ञात्वा का अर्थ होता है यह जानते हुए कि मेरे मेरी जो क्रियाएँ हैं संसार में वो अति दिव्य हैं। भगवान कृष्ण की क्रियाएँ जो हैं वो दिव्य हैं। तो पूर्व ऐसे बहुत सारे महान आत्माएँ जो हैं उन्होंने अपना जीवन सिद्ध किया भगवान के लीलाओं का स्मरण करते हुए।
इसलिए भगवान हमसे कहते हैं, कुरु कर्मैव तस्मात् त्वम, तस्मात् त्वम, त्वम से हमें संबोधित कर रहे हैं भगवान, त्वम मतलब आप, आप भी ऐसे ही कर्म करो। कैसे कर्म करो? ऐसे कर्म करो जिस कर्म में आपको ज्ञात हो, जिस कर्म को करते हुए आपको ज्ञात हो कि मेरे कर्म दिव्य होते हैं। अर्थात भगवान के लीलाओं का स्मरण करते हुए इस संसार में कर्म करना चाहिए। पूर्वे पूर्वतरम कृतम। और ऐसा कैसे कर सकते हैं हम? संभव है हमसे करना? बिल्कुल संभव है कि इसके पूर्व हमारे जैसे ही हार्ड मस-, हार्ड और क्या कहते हैं उससे, मांस, हार्ड मांस के जो व्यक्ति थे, उन्होंने भी हाँ ऐसे ही करते हुए अपना जीवन सिद्ध किया है। तो इसलिए हम भी कर सकते हैं, निश्चित रूप से कर सकते हैं। भगवान की सुंदर लीलाएँ सोचिए ना, अगर यही विचार करें कि भगवान जो है लौट रहे हैं, शाम का समय है, हाँ, गौधूली वेला, वेला है, माता यशोदा रुकी हुई हैं और माता यशोदा कृष्ण का, भगवान का स्वरूप जो है दर्शन करती हैं। दिन भर खाली कल्पना मन में ही दर्शन कर रही हैं, अब साक्षात नेत्रों से भी दर्शन कर रही हैं। और माता यशोदा यह विचार कर रही हैं, कहीं ये मैं स्वप्न तो नहीं देख रही, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि अभी भी सूर्यदेव जो हैं अपनी यात्रा पूरी नहीं किए हुए हैं, अभी भी सूर्यदेव अस्त नहीं हो रहे हैं, कहीं ऐसा तो बात नहीं कि और भी देर तक रुकनी पड़ेगी, अब मैं रुक नहीं सकती, मुझे मेरे लाला के सुंदर मुख चंद्र का दर्शन करना है। ऐसे विचार करें माता यशोदा। और कान्हा जी जो हैं, ठाकुर जी जो हैं, दौड़कर आकर उनकी गोदी में लपक जाते हैं। तब माता यशोदा जो है भाव विभोर होकर ठाकुर जी को अपने छाती से लगा लेती हैं। फिर आगे की और लीलाएँ हैं, फिर आगे तो बहुत हाँ, और सुंदर सुंदर वर्णन है, बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के वर्ण, वर्णन है। तो इन वर्णों, वर्णनों का ध्यान करते हैं कौन? मुमुक्षु भी। और वैसे ही तस्मात् कर्मैव कुरुत्वम, अर्जुन जी से भगवान कहते हैं तुम भी ऐसा कर्म करो अर्जुन, और हमें भी संबोधित कर रहे हैं क्योंकि आज हम सुन रहे हैं ना गीता का यह श्लोक हम सुन रहे हैं, तो वास्तव में भगवान हमसे कह रहे हैं कि हमने भी, मतलब आप और हमने भी ऐसा ही करना चाहिए जैसे पूर्व काल में महान आत्माओं ने, सिद्ध आत्माओं ने किया था।
अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो फिर हमारी स्थिति कैसी हो जाएगी? तो भगवान कहते हैं हमारी स्थिति जो है बहुत ही भयानक होगी, बहुत परेशान हो जाएँगे हम। क्यों? क्योंकि परेशान होने के अलावा हमारे पास कोई और विकल्प रहता ही नहीं है। हम्म। नहीं तो अगर हमने कर्म किया और भगवान का स्मरण नहीं कर पाए तो हमारे पास और कोई विकल्प नहीं है सिवाय इसके कि हम अज्ञान के खाई में, अज्ञान के अंधकार में हाँ, हम पड़ जाएँगे, गिर जाएँगे। भगवत गीता में भगवान समझाते हैं, नहीं कश्चित् क्षणमपि जात तिष्ठत कर्म कृत कार्यते हि अवशः कर्म सर्वः प्रकृतिजैर्गुणैः। भगवान कहते हैं कि भौतिक प्रकृति में जो भी व्यक्ति कार्य करता है, एक भी क्षण जो है प्रकृति उसे बिना कार्य किए रहने नहीं देती, कुछ ना कुछ तो उसे करना ही पड़ेगा। कलयुग में तो ये थोड़ी सी दया हम पर की गई है कि हमारे विचारों का फल हमें मिलता नहीं, सिर्फ कर्मों का फल मिलता है। पिछले युगों में विचारों का भी फल मिलता था। मन में आपने किसी के प्रति कुछ सोच लिया, अगर वो उचित नहीं है तो तुरंत उसका फल आपको मिलेगा, सिर्फ सोचने से। सोचने का भी कर्म बंधन प्राप्त होता था। तो इसलिए बहुत ध्यान, पहले इसलिए लोग जो हैं मन के ऊपर बहुत नियंत्रण करना सीखते थे, तपश्चर्या खूब करते थे। आज की तरह नहीं कि बिना कोई सोच विचार किए हुए सोशल मीडिया पर कुछ भी डाल देता है व्यक्ति। ये उड़ गया तो डाल दो मीडिया पर, अब साहब जी उठ गए हैं, दोनों पैर पे खड़े हो गए तो साहब जी लिखते हैं, हाँ ये देखो मेरे दोनों चरण कमल, इसके ऊपर हम स्थित हो गए। सोशल मीडिया पे लोग आजकल ऐसे ऐसी चीज़ें डालते रहते हैं, उसको कहते हैं डेली ब्लॉग्स, डेली व्लॉग जो भी है, या फिर टिकटॉक।
तो पहले क्या होता था कि पूर्व काल में, इसलिए पूर्व काल में शायद टिकटॉक उकटॉक होते भी नहीं होंगे ऐसे कुछ, क्योंकि विचारों का भी लेखा जोखी किया जाता था कि आपके विचार क्या हैं। मतलब ये दस दिशाएँ हैं, सूर्य चंद्र हैं, अन्य जितने भी साक्षी हैं वो जानते थे कि आपके विचार क्या होते हैं। कलयुग में वो जानते हैं कि हमारे विचार क्या हैं, लेकिन अब कितना वो जो है लिखा पढ़ी करेंगे ना, कितना चीज नोट करेंगे। इसलिए खाली कर्मों का ही नोट कर लेते हैं, वही हमारे लिए काफ़ी है कि हमारे कर्म जो हैं वही हमें फंसा देते हैं कर्म। तो विचारों तक पहुंचने की जरूरत ही नहीं कि विचार क्या है, विचार क्या कर रहे हैं। तो आ, नहीं तिष्ठति कर्म अकर्मकृत, नहीं रहने देती हमें भौतिक प्रकृति, कुछ ना कुछ हमारे द्वारा कर्म करवाएगी ही। और जब भी आपको लगता है कि आप कर्म कर रहे हो या आपको लगता है कि आप कर्म नहीं करना चाहते हो, लेकिन फिर भी आपको कर्म करना पड़ा, वह इसलिए क्योंकि हर समय कर्म करने के लिए आपको प्रेरणा, आपको प्रोत्साहन, आपको उकसाना या आपसे जबरदस्ती करवाना, यह सिर्फ प्रकृति करती है। इसका यह अर्थ नहीं है कि प्रकृति कारण है सारे हमारे कर्मों का, यह नहीं है। वैसा गलत अर्थ मत निकालिए कि ठीक है तो फिर हमें क्यों कर्म फल लगता है, उसका भी उत्तर है हमारे पास। यहाँ पर बात कही जा रही है आलस्य की, या बात कही जा रही है कि अगर कोई व्यक्ति कोई विचार ही ना करे, कुछ ना करे, तो फिर तो उसे कोई कर्म फल लगेगा ही नहीं। ना ना ना, ऐसे हो ही नहीं सकता, क्योंकि प्रकृति हमसे ज़्यादा समझदार है। प्रकृति हमें अंदर बाहर ऊपर नीचे पूरी तरह से जानती है। दूसरे लोग लोगों को लगेगा कि शायद हम जो हैं आ, कोई आ, कार्य कर नहीं कर रहे हैं, हम निष्क्रिय हो रहे हैं, लेकिन भौतिक प्रकृति पूरी तरह से वाकिफ है, पूरी तरह से जानकार है हमारे एक एक अर्जे पुर्जे के साथ, पूरी तरह से भौतिक प्रकृति को प्राप्त है। तो भौतिक प्रकृति को कोई भी जो है पछाड़ नहीं सकता, कोई भी भौतिक प्रकृति से जीत नहीं सकता है। बस है ये प्रकृति। कैसे आप जीतिएगा बताइए ना, कैसे? ये प्रकृति जो है इतनी शानदार है, ये प्रकृति जो है इतनी प्रबल है, जरा विचार तो कीजिए। इस शरीर पर ही हमारा नियंत्रण नहीं है, ठीक है, दूसरों के शरीर पर नियंत्रण नहीं है ये बात तो हम जानते हैं, इस शरीर पर ही हमारा नियंत्रण नहीं है। बस सोचिए कहीं पर व्यक्ति खेलने चला गया और थोड़ा सा कहीं पर लचक आ गई तो बस खत्म बात। अब ये लचक हमने थोड़ी लाई है, किसने किया, किसने किया ये?
बस प्रकृति ने ऐसा प्रयोजन किया कि आपने या तो अपना हाथ या पैर या कमर या शरीर ऐसे घुमाया कि आपको लचक आ गई। हम्म? अगर आपको पता रहता कि इससे लचक आने वाली है तो शायद आप करते नहीं, आपको पता नहीं चलता है। मानो जैसे कि आपको जो है ना, हाँ, जैसे कभी-कभी सर्कस में प्राणियों को सिखाना है तो पहले उनको ललचाया जाता है, धीरे-धीरे उनको जो है जो काम करना है उसकी ओर उन्हें, वो काम करने की ओर उन्हें अनेकों माध्यम से उन्हें जो है उकसाया जाता है या उन्हें प्रोत्साहन दिया जाता है। उसी प्रकार से शरीर में लचक जो आनी है उसके लिए प्रकृति ऐसा प्रयोजन करती है कि आप तो आनंद में सुख के लिए क्रिकेट खेलने गए थे, हॉकी खेलने के लिए गए थे, बैडमिंटन खेलने गए थे, लंगड़ी खेलने गए थे, खो-खो खेलने गए थे या पकड़म पकड़ाई खेलने गए थे, जो भी खेलने गए थे, और खेलते खेलते लचक आ गई। कुछ लोगों को तो बैठे बैठे लचक आ जाती है, कुछ लोगों को तो सोते सोते लचक आ जाती है। बताइए ना, हमारे शरीर पर कितना कम नियंत्रण है हमारा। हम्म? कल को आप खाना खाते हो, अच्छे से पच जाता है, आज खाने जाते हो वही चीज या कम भी खाते हो ठीक से पचती ही नहीं। हम्म? नाखून बढ़ते हैं, बाल बढ़ते हैं, काटो नहीं तो बढ़ते जाएंगे। क्या नियंत्रण है हमारा इस शरीर पर? तो थोड़ा बहुत नियंत्रण है जो हमें लगता है कि नियंत्रण है, वो इसलिए दिया गया है ताकि व्यक्ति उसका प्रयोग करके मुक्ति पथ पर अग्रसर हो। थोड़ी बहुत हमें नियंत्रण करने की क्षमता दी गई ना शरीर पर, वह इसलिए है ताकि शरीर और जो इंद्रियां हैं उसका प्रयोग कर ले हम भगवान की सेवा करने में। अन्यथा मतलब पूरा पूरी जो है भौतिक सृष्टि हमसे अपना काम करवा ही लेती है, भौतिक प्रकृति। इसलिए कहा जाता है कार्यते ह्यवशः कर्म सर्वैः प्रकृति जैर्गुणैः। हर क्षण व्यक्ति जो है कोई ना कोई ऐसा कार्य करता है जो प्रकृति उससे, उसके लिए, उसे प्रकृति ऐसा एक माहौल बना देती है कि उसे वो कर्म करना ही पड़ता है। बस इसे कहते हैं सर्वः प्रकृति जैर्गुणे, सब कुछ प्रकृति द्वारा की जाती है। तो ये प्रकृति इतनी शक्तिशाली है, प्रकृति जो है इतनी प्रबल है, और इसके, इसके ऊपर आपको और हमें ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। इस मतलब ये मानी हुई बात है। अरे आ, हमारे नेत्र ही ऐसे बने हुए, प्रकृति ने नेत्र ही ऐसे बनाया कि बिना पलक झपकाए जो है हम अपने नेत्रों को सुरक्षित नहीं रख सकते। लेकिन पलक झप, झपकते ही एक क्षण के लिए, एक निमेष के लिए जो है दृष्टि हमारी लुप्त हो जाती है। और उसमें अगर कुछ इंपॉर्टेंट चीज हो, सोचिए सुई में धागा डालनी है और अचानक पलक झपक गया तो फिर कितना आदमी फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है कि अरे फिर से जो है अंदर नहीं गया, सुई में धागा नहीं जोड़ सके हम। तो आ, हम बड़े ही है ना, बड़े ही क्या कहेंगे, हम आप जितने भी जीव जंतु, जितने भी शरीरधारी आत्मा है ना यहाँ पर, हम सब बड़े कमजोर लोग हैं, बहुत कमजोर है। बस थोड़ा सा कसरत क्या कर लिया, व्यायाम क्या कर लिया, थोड़ा सा ज्ञान क्या प्राप्त कर लिया, चार लोगों में या चार सौ लोगों में थोड़े से सिद्ध क्या हो गए हम कि हमें लगता है कि अरे हम बड़े शक्तिशाली हैं। तो ये भी काम जो है प्रकृति जो है वही करवाती है कि ऐसा माहौल बना देती है ना प्रकृति, ऐसा एक एटमॉस्फेयर क्रिएट क्रिएट कर देती है प्रकृति कि उसमें व्यक्ति वैसा ही काम करता है जो प्रकृति ने करवा रहा है। मतलब व्यक्ति ने यह सोचना है कि हम शक्तिशाली हैं और फिर कुछ ना कुछ करवाकर प्रकृति जो है हमें पुनः शर्मिंदित कर देती है। यह इसलिए प्रकृति करती है ताकि हमें ये बात समझ में आ जाए कि अपने मन, अपने इंद्रिय, अपने विचार जो मन से द्वारा किए जाते हैं विचार और अपने इंद्रिय अर्थात कर्म जो है वो सेवा में प्रयोग करें हम। ये बुद्धि हमें आ जाए, ये समझ हमें आ जाए कि हम उसे सेवा में प्रयोग करें। एक बार ये बात समझ में आ जाती है कि उसको हम हमें सेवा में प्रयोग करना है, तब एक नई दुनिया हमारे लिए खुल जाती है जहां पर नाना प्रकार की सेवाएं होती हैं, नाना प्रकार की, मतलब इतनी सेवाएं होती हैं कि आप कभी बोर नहीं हो सकते। आप हमेशा उत्साह पूर्वक सेवा कर सकते हो। तो यह है प्रकृति। और यह प्रकृति भगवान पर क्यों नहीं है उसका प्रभाव पड़ता है? प्रकृति भगवान के साथ भी ऐसा व्यवहार क्यों नहीं करती है? भगवान के विचारों पर, भगवान पे के कर्मों पर क्यों नहीं प्रकृति का प्रभाव है? प्रकृति ऐसा कुछ प्रयोजन क्यों नहीं कर देती है जिससे कि भगवान जो हैं हमारी तरह फंस जाए उसमें? संभव ही नहीं है। क्यों? क्योंकि गीता में भगवान समझाते हैं, जिस प्रकृति के अधीन आप सब कार्य कर रहे हो वही प्रकृति मेरे अधीन कार्य करती है। मयाध्यक्षेन प्रकृति सूयते सचराचरम। मेरी अध्यक्षता में प्रकृति कार्य करती है और यही प्रकृति आपकी मदद करेगी। क्यों? अगर आप सेवा करना चाहते हो, कारण ही क्या है? अगर आप सेवा करना चाहते हो तो यही प्रकृति जो है हमारे लिए वैसा ही माहौल तैयार करती है जहाँ पर हम सेवा कर सकें। तो सेवा करते हुए व्यक्ति ने सेवा करनी चाहिए, सेवा करते हुए व्यक्ति ने मेवा के बारे में नहीं सोचना चाहिए। सेवा लाल बनिए, मेवा ला, मेवा लाल नहीं, है ना? ये बात समझ में आ गई सबको, सेवा और मेवा। तो मेवा के लिए सेवा नहीं की जाती है, सेवा के लिए सेवा की जाती है। और सेवा करने के लिए और सेवा प्राप्त हो इस हेतु से सेवा की जाती है, मेवा प्राप्त हो इस हेतु से सेवा नहीं की जाती। जो व्यक्ति सेवा प्राप्त हो अधिक या और अवसर प्राप्त हो सेवा की इसलिए सेवा करता है, वह व्यक्ति जो है ठीक से समझ जाता है कि भगवान के जन्म और कर्म जो हैं वो दिव्य हैं, और वही व्यक्ति भगवान के लीलाओं का स्मरण कर सकता है। तो यह आ, हमारी स्थिति है। और भगवान हमने समझा दिया कि भगवान पर ऐसा असर क्यों नहीं पड़ता है, क्योंकि भगवान जो है प्रकृति के नियंता हैं। प्रकृति जो है भगवान के निर्देशन में कार्य करती है। मयाध्यक्षेन प्रकृति सूयते सचराचरम। हर चीज जो है प्रकृति भगवान के निर्देशन में, अर्थात भगवान ने फॉर्मूला सेट कर दिया प्रकृति का, जिससे कि प्रकृति कार्य करती है, और उस फॉर्मूला से भगवान पर कोई असर नहीं पड़ता। जब भगवान यहाँ पर आकर लीला करते हैं तो प्रकृति के जो नियम है उसके दायरे में ही भगवान जो है अपनी लीला करते हैं, ताकि हमें वो बात समझ में आ जाए। अगर भगवान उस, उस दायरे के बाहर करेंगे तो आप और हम कैसे उसको देख पाएँगे, क्योंकि हम तो प्रकृति के दायरे में है ना। इसलिए भगवान जब प्रकृति के दायरे में रहकर कार्य करते हैं, वह इसलिए है ताकि आप और हम जो हैं उस लीला का आनंद ले सकें या भगवान के लीला को हम समझ सकें, नहीं तो हम समझ नहीं पाएँगे। तो भगवान को उसी डायमेंशन में कार्य करना पड़ेगा ना जिस डायमेंशन का हमें अनुभव है या जिस डायमेंशन में हम रह रहे हैं। भगवान किसी और डायमेंशन में का यहाँ पर प्रदर्शन करेंगे तो आप और हम कैसे समझ पाएँगे? हम्म? तो भगवान इसी डायमेंशन में रहकर अपनी लीला व्यक्त करते हैं, क्यों किंतु जब लीला व्यक्त करते हैं तो यह सिद्ध हो जाता है कि उनके ऊपर सत्व, रजस और तमा का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तमोगुण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, सत्वगुण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, रजोगुण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। उल्टे सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण भगवान के निर्देशन में कार्य करते हैं।
एक बार श्रील प्रभुपाद जी वृंदावन में प्रवचन दे रहे थे। वृंदावन में सारे भक्त बहुत आनंद से बैठे हुए थे। ब्रजभूमि में भाई सबके सब जो है उन्हें लग रहा था कृष्ण के धाम में है, यहाँ पर कृष्ण की लीलाएँ होती रहती हैं, जमुना जी हैं, कल्प वृक्ष हैं, चिंतामणि धाम है, भगवान की लीला स्थलियाँ हैं। तो कभी-कभी जब भक्तगण जो है इस भाव में आ जाते हैं तो बस एक दूसरे ही दुनिया में चले जाते हैं। मतलब भूख प्यास जब तड़पाती है तो वापस इस दुनिया में आ जाते हैं, किंतु अन्य समय पर हाँ वृंदावन, वृंदावन धाम, लीला, लीला स्थली, इस भावना में भक्त रहते हैं। तो श्रील प्रभुपाद जी प्रवचन कर रहे थे और प्रवचन में यह बात समझाने के लिए कि कैसे व्यक्ति जड़ प्रकृति और जड़ शरीर जो कि प्रकृति उसे प्रदान करती है, उसमें व्यक्ति किस प्रकार से बंधा हुआ है। प्रभुपाद जी समझाते हैं कि जिस प्रकार का शरीर और जैसी आपकी इंद्रियाँ आपको प्राप्त होती हैं, आप उतने ही हद तक कार्य कर सकते हो। आप उतने ही हद तक, उतने ही दायरे में आप इच्छा रख सकते हो, आप इच्छा व्यक्त कर सकते हो। उससे बाहर, उसके बाहर न जाकर नहीं कर सकते। उससे अधिक, उसके अलावा कोई भी अभिलाषा व्यक्त नहीं कर सकते। साधारणतः यह संभव नहीं है। और इस बात को समझाने के लिए श्रील श्रील प्रभुपाद जी उदाहरण देते हैं, कहते हैं जैसे हमारे वृंदावन में बहुत सारे सुअर हैं। हम्म, सुअर जानते हैं, मराठी में डुक्कर कहते हैं उन्हें, पिग्स, सुअर। ब्रज में बहुत सारे सुअर हैं। प्रभुपाद जी कहते हैं ब्रज के सुअर होते भी बड़े मोटे मोटे। पता नहीं आप लोगों ने कभी देखा है कि नहीं देखा है ब्रज में सुअर, लेकिन होते आज भी दिख जाते हैं। थोड़ा सा बाजार से हटकर जाएँगे तो दिख जाएँगे आपको। नालियाँ हैं, नालियों में सुअर रहते हैं, मोटे मोटे सुअर हैं, हट्टे कट्टे। प्रभुपाद जी भक्तों को देख रहे थे और उन भक्तों को देखते हुए प्रभुपाद जी ने, मतलब एक उनके आँखों में नटखट बना थी, एक चमक थी। प्रभुपाद जी ने कहा, जानते हो ये सुअर क्यों इतने मोटे हैं? अब सब जानते हैं सुअर मोटे क्यों होते, क्या खाते हैं, सबको पता है। प्रभुपाद जी ने कहा क्योंकि ये विष्ठा खाते हैं, विष्ठा, स्टूल। अब पता है विष्ठा खाने से उन्हें क्यों इतनी तंदुरुस्ती मिलती है? प्रभुपाद जी रसायन शास्त्र के तज्ञ थे ना, रसायन तज्ञ थे, रसायन शास्त्र तज्ञ थे, केमिस्ट थे ना प्रभुपाद जी। पढ़ाई की थी उन्होंने केमिस्ट्री में, बहुत अच्छा। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री एक बार स्वयं का जो है कंपनी चला रहे थे, देव फार्मास्यूटिकल लैब्स।
लोशंस एंड लिनिमेंट्स। तो उन्होंने कहा क्योंकि उसमें हाइड्रोफॉस्फेट होता है। और प्रभुपाद जी ने अंग्रेजी में, and do you know why they are so fat? Because the stool contains a lot of hydrophosphate, and anyone who eats that hydrophosphate, UP Bihar में बोला जाता है ना फॉस्फेटवा, तो प्रभुपाद जी कहते हैं जो ये फॉस्फेटवा खाता है वो मोटा हो जाता है। और ये फॉस्फेट मिलता कहाँ पर है? विष्ठा में। फिर प्रभुपाद जी कहते हैं कोई खाना चाहता है इस जगत का विष्ठा? लेकिन क्या करे सुअर, उसके अलावा कुछ और चीजों से पसंद ही नहीं आती। उसी प्रकार से एक संसार में बहुत लोग जो हैं इंद्र तृप्ति का आस्वादन करना चाहते हैं, लेकिन इंद्र तृप्ति वैसे ही कर पाते हैं जिस प्रकार से उनको इंद्रियाँ प्राप्त हैं, जिस प्रकार से शरीर प्राप्त है। हर शरीर में व्यक्ति, हर योनि में व्यक्ति अलग प्रकार से इंद्र तृप्ति करता है और उस इंद्र तृप्ति के दायरे में बंधा रहता है। और प्रभुपाद जी वृंदावन के सुअरों का उदाहरण दे रहे कि ये सुअर वृंदावन में है, विष्ठा खा खा कर मोटे हो रहे हैं, क्योंकि वही उनकी इंद्रियाँ जो हैं उसी को प्राप्त करना चाहती हैं। सारे भक्त जो हैं हंसने लगे यह सुनकर कि वो फॉस्फेटा खा, फॉस्फेटवा खा खा कर मोटा हो रहा है। फिर प्रभुपाद जी ने करा, कहा कि अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप खुद अनुभव कर लो। If you do not believe me then you can try it out yourself. कहने का तात्पर्य है कि अगर इस जीवन में हमने अपना लक्ष्य नहीं प्राप्त किया तो क्या पता अगले जीवन में सुअर बनने का अवसर मिल जाएगा और उसमें पता चल जाएगा कि फॉस्फेट खाकर कैसे व्यक्ति मोटा हो जाता है, सुअर मोटा हो जाता है। तो प्रभुपाद जी ने समझाया कि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें मानव जीवन प्राप्त है, इसलिए मानव जीवन में हमें भगवान की भक्ति अच्छे से करनी चाहिए। और भगवान की भक्ति कैसे करनी चाहिए, यही तो सिद्ध होता है जब भगवान यहाँ पर प्रकट होते हैं और उनके अनन्य भक्त जो हैं उनकी भक्ति करते हैं। तब हमें समझ में आता है कि साक्षात जब भगवान के उपस्थिति में हम होंगे तो कैसे भक्ति करनी चाहिए। हम्म। जब हम ये वर्णन पढ़ते हैं शास्त्रों में से तो यहाँ पर कितनी अच्छी बात कर रहे हैं हम सबको, जब उद्धव जी से चर्चा कर रहे हैं। और देखिए अब चर्चा जो है भगवान कृष्ण के संदर्भ में है, तो मन ही नहीं मान रहा उनका, तो भगवान कृष्ण के जन्म कर्म इत्यादि से संबंधित तुरंत जो है चर्चा विषय विदुर जी उठा रहे हैं, चर्चा का विषय। तो हमें भगवान के लीलाओं को साधारण नहीं समझना है, भगवान के शरीर को भी साधारण नहीं समझना है। भगवान के शरीर दिव्य है, भगवान की लीलाएँ दिव्य हैं, भगवान के शरीर और भगवान में कोई अंतर नहीं है, भगवान की लीला और भगवान में कोई अंतर नहीं है, अभिन्न है। उसी प्रकार से भगवान का नाम ये अक्षर नहीं है, भगवान का नाम ये साक्षात भगवान है। तो भगवान के नाम को अक्षर रूप में मत देखिए, भगवान के नाम को लिपि रूप में मत देखिए। तभी कहा गया है कि भगवत नाम श्रवण करना चाहिए, भगवत नाम को देखने का प्रयास मत करो, क्योंकि आप देखने का प्रयास करोगे तो आपको लिपि दिखाई देगी, सुनने का प्रयास करोगे तो आपको भगवान का नाम सुनाई देगा। विशेष करके जब हम नाम जप करते हैं, जब हम कीर्तन करते हैं, तो सुनने में अन्य जो वाद्य होते हैं वो भी सुनाई देते हैं, लेकिन जब हम जप करते हैं तो स्पष्ट सिर्फ भगवत नाम होता है। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। चेतो दर्पण मार्जनम। भगवत नाम, भगवान के नाम का जाप करने से चित्त के दर्पण पर जो धूल इकट्ठा हुआ ज्ञान का, वो धूल साफ हो जाता है और दर्पण जो है पुनः चमकता है।
जब दर्पण चमकता है तो उसमें आप दर्शन कर पाते हो। तो मन के दर्पण में अगर आपने दर्शन करना है, भगवान की सेवा करते हुए अपने आप का दर्शन करना है कि भगवान की चरण कमलों में आप स्थित हो, अगर यह दर्शन प्राप्त करना है मन के दर्पण पर, तो मन के दर्पण को बहुत साफ करना पड़ेगा, चित्त को साफ करना पड़ेगा। चित्त अर्थात मन तो दर्पण है, लेकिन चित्त की यहाँ पर बात कही गई, चेतो दर्पण मार्जनम। चित्त का अर्थ होता है जिस प्रकार से हम, हम इस संसार को समझने का प्रयास करते हैं, उसे कहते हैं चित्त। तो मन तो एक बहुत ही मतलब जड़ माध्यम है चित्त का। चित्त जो है मन के द्वारा थोड़ा बहुत जो है चित्त का अनुभूति कर पाते हैं, अपने चित्त का, अपनी चेतना का। तो चेतना को हमें स्वच्छ करना, निर्मल करना। चेतना को स्वच्छ करने का अर्थ होता है अपने मिथ्या अहंकार को। मैं करता हूँ, मैं भोगता हूँ, ईश्वरो हम, अहम भोगी, सिद्धो हम, बलवान, सुखी, ये सारी बातें निकालना है। ईश्वर हम नहीं, भगवान ईश्वर हैं। हम भोगी नहीं, भगवान भोगी हैं, हम सेवक हैं, ईश्वर नहीं है, हम भगवान के सेवक हैं। ईश्वरो हम, अहम भोगी, सिद्धो हम, हम सिद्ध नहीं हैं, भगवान सिद्ध पुरुष हैं, वो तो सिद्धेश्वर हैं, हम जो हैं उनके सेवक हैं। बलवान भगवान बलवान हैं, हम उनके सेवक हैं। सुखी भगवान सुखी हैं, हम उनके सेवक हैं। तो यह जो अहंकार है, उस अहंकार से अपने चित्त को मुक्त करना है, और उसे अगर मुक्त करना है तो चेतो दर्पण मार्जनम परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम। सिर्फ श्री कृष्ण संकीर्तन जो है वही ऐसा करके हमें विजय प्रदान कर सकता है, हम विजय को प्राप्त कर सकते हैं, हम जीत सकते हैं चित्त को साफ करने में। तो चेतो दर्पण मार्जनम, रोज चित्त को स्वच्छ करना चाहिए, जितना हो सके उतना, जितना हो सके उतना, जितना स्वच्छ कर पाए, जितना प्रयास कर सके, हर दिन तब तक प्रयास करते रहना चाहिए जब तक मुमुक्षु भी, हम भी जो हैं पूर्व महात्माओं की तरह हम भी इस जीवन में उनके स्तर पर स्थित हो जाएं। कौन सा स्तर है उनका? नित्य कृष्ण स्मरण। हमारे मन में 24 घंटे चैनल चलना चाहिए।
कृष्ण लीला का चैनल। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो हरे कृष्ण, पौने नौ हो रहा है तो यहाँ पर हम रुकेंगे। और भी बहुत कुछ है, बहुत अच्छा विषय था आज का, लेकिन आज चर्चा यहीं पर समाप्त करेंगे। अगर आप में से किसी भी भक्त के मन में कोई प्रश्न हो तो कृपया करके आप उसे कमेंट सेक्शन में लिखें और वह प्रश्न हम तक पहुंचाए जाएँगे और उसका यथाशक्ति उत्तर देने का हम प्रयास करेंगे। अभी तक कोई प्रश्न नहीं आए हैं। तीन बार हम हरे कृष्ण महामंत्र को उच्चारण करेंगे, तब तक किसी के मन में कोई प्रश्न हो तो कृपया करके जरूर लिख दीजिएगा। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। हम्म, प्रश्न यह है कि जो भगवान की नारायणी सेना थी वो तो कौरवों के पक्ष से युद्ध कर रही थी और भगवान अत्याचारियों का नाश करने यहाँ पर आते हैं, तो आ, प्रजा की रक्षा करना तो राजा का कर्तव्य है। तो भगवान यहाँ पर कहना है कि जब हम कहते हैं कि भगवान की नारायणी सेना, तो भगवान जो हैं राजा के रूप में, शायद ऐसा लग रहा है कि प्रश्न का उद्देश्य यह है पूछने का कि क्या भगवान ने राजा के रूप में उनकी रक्षा नहीं करनी चाहिए थी, या उनका भी विनाश जो है इसलिए लिख, इसलिए लिखित है क्योंकि वह अत्याचारी हैं। चलिए, अच्छी बात है, प्रश्न आपने पूछ लिया। देखिए, भगवान जो हैं आ, सिर्फ आ, दुष्टों का विनाश करने के लिए नहीं आते हैं, अपने भक्तों के साथ आ, सुंदर व्यवहार करने के लिए भी प्रकट होते हैं। युद्ध भूमि पर एक रस जो आ, आ, प्रकट होता है वो है वीर रस।
हाँ, जहाँ पर वीर पुरुष जानते हैं कि आत्मा जो है उसे कोई मार नहीं सकता और शरीर का अंत आज नहीं तो कल होना ही है, तो अगर कोई उचित कारण है जहाँ पर दो पक्ष जो हैं अपनी वीरता का प्रदर्शन करने हेतु युद्ध करते हैं और बाकी सारे विकल्प जो हैं वो काम नहीं कर रहे हैं, बस युद्ध आवश्यक है, तो उस समय युद्ध हो जा, युद्ध जो है करनी पड़ती है लोगों को। और कुरुक्षेत्र के युद्ध भूमि में ऐसा ही कुछ हुआ था। तो पुनः प्रार्थना यह है कि सारा प्रसंग समझते हुए हमें विचार करना चाहिए कि क्या हुआ। दूसरी बात, भगवान की सेना जो है भगवान की सुरक्षा में ही है, लेकिन साथ ही साथ सुरक्षा में सेना अगर रहे और जब समय आए कि सेना ने अपना एक, एक सैनिक का मुख्य कर्तव्य क्या होता है, मुख्य कर्तव्य होता है कि आवश्यकता पड़ने पर अपने सैन्य धर्म को निभाने के लिए सैनिक को युद्ध भी करनी पड़ती है और युद्ध में उसके प्राण भी जा सकते हैं। तो यह सैन्य धर्म होता है, एक सैनिक का धर्म होता है। ये दूसरी बात है कि विश्व में शांति होनी चाहिए, कोई सेना नहीं, इसके ऊपर हम चर्चा अभी नहीं करेंगे और ना ही इस संदर्भ में अभी आप प्रश्न पूछिए। एक उत्तर से कोई और उसकी पूंछ मत खींचेगा आप में से कोई लोग, ठीक है ना। खाली इस प्रश्न के आ, का ध्यान रखते हुए हम उत्तर देने का प्रयास कर रहे हैं कि भगवान और नारायणी सेना, सबसे पहले भगवान तो राजा है नहीं, राजा उग्रसेन महाराज है। नारायणी सेना जो है देखा जाए तो उग्रसेन महाराज के अधीन है। इसलिए जब भगवान ने दुर्योधन से कहा था कि एक तरफ मेरी नारायणी सेना है और एक तरफ मैं रहूँगा, तो भगवान की जो अपनी से, सेना की टुकड़ी थी, क्योंकि हर योद्धा के पास अगर उसके पास उतनी क्षमता है तो उसकी अपनी सेना की एक टुकड़ी होती है। तो भगवान ने उस टुकड़ी के बारे में उन्होंने विचार किया था या दुर्योधन से कहा था। और उग्रसेन महाराज भी भगवान को इतने मानते थे कि भगवान के बात जो है उग्रसेन महाराज अपनी बात उसे समझते थे। तो ये एक पार्श्वभूमि है उसका, एक ये जो है समझने वाली बात है। तो राजा नहीं है, राजा उग्रसेन महाराज है। उग्रसेन महाराज ने हम अगर कहा होता कि नहीं नारायणी सेना जो है इस तरफ से लड़ेगी उस तरफ से लड़ेगी, तो फिर वैसे ही उन्हें करना पड़ता। जब दुर्योधन को नारायणी सेना प्राप्त हो गई तो एक वीर का यह भी धर्म होता है कि अपनी बात को, अपनी बात पर वो आ, आ, स्थिर रहे।
तो भगवान को आ, क्योंकि दोनों ही पक्ष भगवान से मित्रता रखते थे तो भगवान ने और युद्ध में भाग लेने से पीछे हट नहीं सकते थे क्योंकि ये भी एक वीर का धर्म होता है। ये सारे धर्म अभी हमें समझ में नहीं आएँगे, ये द्वापर युग के धर्म है तो हमें यही मान लेना चाहिए कि ऐसे धर्म उस समय लोग मानते थे, ऐसे ड्यूटी बाउंड जिसे कहते हैं, कर्तव्यबद्ध लोग रहते थे। तो भगवान जो हैं, भगवान कृष्ण जो हैं अपनी सेना के साथ, क्योंकि सेना जो है उसी के कारण तो भगवान जो है एक योद्धा माने गए हैं, एक शूरवीर माने गए हैं। तो उनकी जो सेना है जिन्होंने यह जो है एक धर्म अपनाया है कि युद्ध जब करने पड़े तो जो भी कहा जाएगा युद्ध में वैसे हम युद्ध करेंगे। तो भगवान को दोनों ही पक्षों को बराबरी से व्यवहार करना था। तो बराबरी का व्यवहार भगवान ने इस प्रकार किया कि एक तरफ वह चले गए निहत्थे और दूसरी तरफ उनकी सेना चली गई। अब युद्ध में तो आ, आ, युद्ध का स्वरूप ही ऐसा होता है कि युद्ध में आ, शरीर का अंत होता है, आत्मा जो है अपने अपने विचारानुसार उस समय जो आत्मा ध्यान कर रहा है उसके अनुसार उसे उसे अगली गति प्राप्त होती है। तो भगवान की नारायणी सेना क्योंकि भगवान का ही ध्यान कर रही थी, लेकिन पूरे तरह से युद्ध में अपना धर्म निभा रही थी, तो निश्चित रूप से नारायणी सेना जो है इस युद्ध में आ, उसका विनाश हुआ और सब जो है ऊँचे गति को प्राप्त हुए। यह सिद्धांत है, यह द्वापर युग का युद्ध धर्म है। हाँ, उस समय के युद्ध धर्म को समझने का हमें प्रयास करना चाहिए। दूसरी बात, क्योंकि यह बात रखी गई थी, क्या भगवान ऐसा कर सकते थे? बिल्कुल कर सकते थे, क्योंकि सेना उनके अधीन है। तो अधीन होने का अर्थ होता है कि वो निर्णय ले सकते हैं। उनकी सेना क्या उनकी बात मानेगी? बिल्कुल मानेगी। क्यों? क्योंकि वह उनका धर्म है। क्या वह अपना धर्म निभाएँगे? भगवान क्या अपना वीर धर्म निभाएँगे? बिल्कुल निभाएँगे। जैसा हमने कहा ना कि प्रकृति के दायरे के अंतर्गत भगवान कार्य करते हैं। तो प्रश्न यह नहीं है कि कौन जीवित रहा कौन मरा, प्रश्न यह है कि जीवन में या मरण में किसने धर्म का पालन किया। तो अगर हम लोग शरीर और आत्मा का भेद और उसका अंतर नहीं ठीक से समझ पाएँगे, यही सोचेंगे कि ये शरीर ही बहुत इंपॉर्टेंट है, शरीर माध्यम है तभी तक वो इंपॉर्टेंट है। अगर उस शरीर के माध्यम से हम ऊँची गति प्राप्त करते हैं तो घर में बुढ़ापे से मरे या युद्ध में वीर धर्म को निभाते हुए मरे, आत्मा तो ऊँची गति को प्राप्त कर रहा है ना।
तो यही यही चीज पहले अध्याय में भगवान अर्जुन को समझाना चाहते हैं, नहीं दूसरे अध्याय में समझाना चाहते हैं कि असोच्यान अन्वसोचस्त्वं प्रज्ञावादांश भाषसे। उस चीज के लिए विचार करना जो विचार योग्य नहीं है और उस चीज के लिए रोना जो जो लेमेंटेशन मतलब जो आ, जिसके लिए रोना उचित नहीं है, ये एक कम बुद्धि वाले व्यक्ति का लक्षण है। तो सबसे पहले हमें समझ लेना चाहिए कि द्वापर युग के समय, उस समय के समाज में जो धर्म स्थापित थे, उस धर्मानुसार लोग जो हैं कितने कर्तव्यबद्ध थे। और जब वह बात समझ में आ जाएगी तो भगवान ने जो योग्य था वैसा किया, उनकी सेना ने जो योग्य था वैसा किया। यहां पर किसी की भी कोई कमी नहीं है या किसी की कोई गलती नहीं है। तो होपफुली ये बात समझ में आ गई होगी हम्म, कि आत्मा और शरीर का भेद पहले समझ लें, और यह भी बात समझ लें कि जब व्यक्ति शरीर त्यागता है तो आत्मा जो है या तो ऊंची गति को प्राप्त करता है या अधोगति को प्राप्त करता है या मध्य स्थिति में रहता है। मृत्यु तो या तो युद्ध में आनी है या बुढ़ापे से आनी है या बीमारी से आनी है। जो सही चेतना में शरीर त्यागता है उसे ऊंची गति प्राप्त होती है। ठीक है, तो यह जो प्रसंग है कि नारायणी सेना को नष्ट करने के हेतु क्या भगवान आए थे, ऐसे हमें जोड़ने का प्रयास नहीं करना चाहिए। इस प्रकार से जोड़ने का प्र... तो फिर यह भी सिद्ध हो जाएगा कि क्योंकि नष्ट करने आए थे इसलिए पांडवों को दुख देने के लिए भगवान आए थे क्या? नहीं नहीं, ऐसे तर्क नहीं करना चाहिए। जैसे हमने कहा कि संसार के दायरे में रहकर भगवान अपनी लीला करते हैं, तो इस संसार के दायरे में क्या देखने को मिलता है आपको? सुख दुख, जन्म मृत्यु, ऊंच नीच, ये आपको देखने को मिलता है। तो ये सब अगर आपको देखने को मिलेगा तो यही चीज आपको भगवान की लीला में भी दिखाई देगी। तो उसे भ्रमित नहीं होना है। हाँ, सिद्धांत के आधार पर हमें विचार करने का प्रयास करना है। तो यहाँ पर हम रुकेंगे। अगर और कोई प्रश्न है किसी का तो निश्चित रूप से आप लिखकर भेजें। कोई और प्रश्न तो यहाँ पर नहीं आए हैं, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यहीं पर कथा समाप्त करते हैं और आज शाम को प्रयास हम करेंगे, प्रयास करेंगे कि आज शाम को साढ़े सात बजे भगवत गीता पर हम प्रवचन कर सकें और हो सके तो हर दिन शाम को जो है गीता का क्रमशः जो हर शनिवार को हम कथा करते थे, गीता का आ, आ, जो विश्लेषण किया करते थे श्लोक प्रति श्लोक, उसी को हम आगे बढ़ाएँगे। तो पांचवें अध्याय का जो तेईसवां श्लोक है उस पर आज शाम को हम चर्चा करेंगे। ऑनलाइन ही कथा होगी शाम को साढ़े सात बजे। तो आप में से जितने भक्त जुड़ सकते हैं जुड़ने का प्रयास करें। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की जय। ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय।